Hey guys, what's up? I hope you are doing well. I am Prithvi. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रियम्बल के बारे में, प्रस्तावना के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा। इसमें हम देखेंगे कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं, क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है या नहीं, प्रस्तावना को कब संविधान सभा के द्वारा अडॉप्ट किया गया। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि प्रस्तावना आखिरकार है क्या। प्रस्तावना हमारे संविधान का इंट्रोडक्शन है, हमारे संविधान का परिचय है। अगर कोई भी व्यक्ति अगर हमारे संविधान के बारे में कुछ भी नहीं जानता है और वो हमारे संविधान को जानने की इच्छा व्यक्त करता है तो आप उसके समक्ष हमारे संविधान की प्रस्तावना रख दीजिए। वो उसको पढ़ने के बाद जान जाएगा कि भारत का संविधान आखिरकार कहता क्या है, भारत के संविधान का नेचर क्या है और मुझे भारतीय संविधान को पढ़ते समय क्या क्या चीज़ें पढ़ने को मिलेगी। मतलब एक लाइन में बोलूँ तो प्रस्तावना भारतीय संविधान का सार है। जैसे कि आप कोई भी बुक पढ़ते हो, ठीक है, तो उसके स्टार्टिंग वाले पेज में उसका इंट्रो दिया जाता है कि इस बुक में कौन कौन सी चीज़ें ऐड की गई है और जब आप इस बुक को पढ़ोगे तो आपको कौन कौन सी चीज़ें पढ़ने को मिलेगी। तो वो जो है उस बुक का प्रियम्बल है, उस बुक का की प्रस्तावना है। तो सेम इसी तरह जो है हमारे संविधान की भी प्रस्तावना है, जिसे जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा 13 दिसंबर 1946 में संविधान सभा के समक्ष पेश किया गया और इससे पूरी संविधान सभा के सदस्य इतने प्रभावित हुए कि सभी ने एक साथ होकर मिलकर, मतलब इस प्रस्तावना के अगेंस्ट में कोई भी एक पर्सन नहीं था कि इसे हमारे संविधान में ऐड नहीं किया जाए। तो पूरी संविधान सभा ने एकजुट होकर 22 जनवरी, इस डेट को याद रखना, 22 जनवरी 1947 में इस प्रियम्बल को, इस प्रस्तावना को एक्सेप्ट किया, एडॉप्ट किया। ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। और आप इस वीडियो को पॉज करके पूरी प्रस्तावना को एक बार डिटेल से पढ़ लीजिएगा और इससे हम देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को पावर कहाँ से मिलती है, मतलब भारतीय संविधान को की शक्ति का स्रोत क्या है। तो पहली लाइन है कि भारत के लोग, भारत के लोगों से हमारे संविधान को पावर मिलती है, हमारे संविधान को शक्ति प्राप्त होती है। दूसरा क्वेश्चन है कि भारत की प्रकृति क्या है। तो भारत जो है एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, मतलब भारत खूब पूरी तरह स्वतंत्र है, भारत के ऊपर किसी भी देश का अधिकार नहीं है। भारत जो अपने डिसीजन ले ले सकता है, भारत कोई भी देश जो है भारत के इंटरनल मैटर में में दखल नहीं दे सकता। मतलब कहने का यह कि भारत पूरी तरह स्वतंत्र है, वो अपने देश को खुद चला सकता है। भारत जो एक समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। मतलब भारत क्या है, धर्मनिरपेक्ष। पता क्या होता है गाइस कि मतलब जिस देश का कोई धर्म नहीं होता। देखो भारत ना, भारत का कोई भी एक धर्म नहीं है, मतलब भारत ने किसी एक धर्म को एडॉप्ट नहीं किया हुआ है, बल्कि सारे धर्म जो है भारत के अंदर समाहित है। जिस तरह एक माँ होती है, मान लीजिए माँ के पांच बच्चे हैं, तो माँ के लिए तो सभी बच्चे समान हुए, पांचों के पांचों, वो किसी एक की तो माँ नहीं है ना। तो सेम इसी तरह भारत माँ के भी सभी धर्म जो है भारत माँ के बच्चे हैं, वो सभी जो है उसके लिए समान है। इसलिए भारत ने जो है सभी को धर्मों को क्या किया हुआ है, एडॉप्ट किया हुआ है। तो भारत भी एक क्या है, धर्मनिरपेक्ष राज्य है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। भारत क्या है, एक लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। मतलब भारत में जो सरकार होती है उसे लोगों के द्वारा चुना जाता है। यहाँ तक कि भारत का जो मुखिया होता है, मतलब भारत का जो राष्ट्रपति है, उसे भी लोगों के द्वारा, लोगों में से ही चुना जाता है, ठीक है। इसलिए भारत जो है, भारत का नेचर क्या हुआ, भारत की प्रकृति क्या है, भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष व लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि भारतीय संविधान का उद्देश्य क्या है, तो भारतीय संविधान का उद्देश्य है न्याय, स्वतंत्रता, समानता व बंधुत्व, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस न्याय की बात नहीं की गई है, तो आपसे के ऑप्शन में होगा धार्मिक न्याय। तो भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो धार्मिक न्याय की बात नहीं करता है। यहाँ पर देखिए कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, जो हमारा प्रियम्बल है, वो सामाजिक न्याय की बात करता है, आर्थिक न्याय की बात करता है और राजनीतिक न्याय की बात करता है, लेकिन धार्मिक न्याय की बात नहीं करता है। और इस बात को आप याद रखना, ओके। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्रियम्बल है, जो प्रस्तावना है, उसमें किस तारीख को संविधान सभा का, संविधान को लागू हुआ माना गया है, तो आप इस डेट को याद रखना कि हमारी प्रस्तावना में 26 नवंबर, 26 नवंबर 1949 को संविधान को लागू हुआ माना गया है। और ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। आपको प्रियम्बल के जो जितने भी वर्ड है ना, इनका सीक्वेंस याद होना चाहिए। जैसे कि आपको पता है सबसे पहले संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द आता है, उसके बाद समाजवादी आता है, उसके बाद धर्मनिरपेक्ष आता है, उसके बाद लोकतंत्रात्मक गणराज्य आता है, उसके बाद आता है आपका न्याय, स्वतंत्रता, समानता, अखंडता और बंधुत्व। इनका सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में इनका सीक्वेंस पूछा जाता है। जैसे कि यूपीएससी में जो क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक डैश है। अब आपको सीक्वेंस याद होगा तभी आप इसका आंसर दे पाओगे कि भारत एक क्या है, प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष समाजवादी लोकतंत्र गणराज्य है। क्या ये सीक्वेंस सही है, या प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है? तो आप क्या ये जो सीक्वेंस है ये भी ठीक है, ठीक है। तो आपको इसका कोई एक सीक्वेंस बताना है, ठीक है, मतलब एक ऑप्शन बतानी है जिनका सीक्वेंस बिल्कुल ठीक है, और इसका आंसर आप मुझे कमेंट करिएगा और ये जो है आपको प्रियम्बल में मिल जाएगा। अब हम देखते हैं कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं। तो इसके लिए हमें जो है कुछ केस डिस्कस करना पड़ेंगे। पहला केस है बेरुबाड़ी संघ मामला 1960। बेरुबाड़ी जो है भारत व पूर्वी पाकिस्तान के बीच में एक डिस्प्यूट एरिया था। पूर्वी पाकिस्तान मतलब आज का जो बांग्लादेश है उसके बीच में, भारत और बांग्लादेश के बीच में एक डिस्प्यूट एरिया था। तो इससे रिलेटेड एक केस जाता है सुप्रीम कोर्ट में। इसमें जो है एक वर्डिक्ट आती है, सुप्रीम कोर्ट जो है डिसीजन सुनाता है कि प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है। आपका एग्जाम में पूछा जाएगा कि प्रस्तावना को किस केस के तहत जो है संविधान का भाग नहीं माना गया है, तो बेरुबाड़ी संघ मामला 1960, ठीक है, इसके तहत जो है प्रस्तावना को संविधान का भाग नहीं माना गया। फिर होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस जिसने जो है संविधान में अपनी एक अलग ही जगह बनाई हुई है, वो है केशवानंद भारती मामला 1973। केशवानंद जो है केरला के एक बहुत ही फेमस संत हुआ करते थे और केरला, केशवानंद और केरला, केरल की सरकार के बीच में जो है ज़मीन को लेकर कुछ डिस्प्यूट था, ठीक है, जिसको जो ये तो उस दौर की बात है जब हम जो राइट टू प्रॉपर्टी है हमारा फंडामेंटल राइट हुआ करता था, तो उसमें जो है केशवानंद भारती में जो है वो हार जाते हैं केरला हाई कोर्ट में केस। उसके बाद वो केस अपील करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट में केशवानंद भारती मामला 1972 में आता है और उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी सुनवाई होती है और इसी के तहत कहा जाता है कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि किस केस के तहत जो है प्रस्तावना को संविधान का भाग माना गया, तो केशवानंद भारती मामला 1973। फिर एक केस होता है L I C of case, L I C of India case 1995, उन्नीस सौ पचानवे में एल आई सी का केस होता है और इसके तहत भी कहा जाता है कि प्रस्तावना संविधान का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। मतलब जिस तरह एक बॉडी के हाथ, पैर, आंख, नाक, कान जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसी तरह प्रस्तावना भी संविधान का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब अगर आपसे कोई पूछे कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है, तो यस, प्रस्तावना संविधान का भाग है। अब बात करते हैं कि क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है या नहीं। जब केशवानंद भारती 1973 में आया तो उसके तहत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकलकर सामने आया, वो था संविधान की मूल विशेषता का, कि क्या संविधान की मूल विशेषता में संसद के द्वारा संशोधन किया जा सकता है या नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती मामले के तहत कहा कि संसद अनुच्छेद तीन सौ अठासठ, मतलब आपको पता है कि अनुच्छेद तीन सौ अठासठ जो है वो हमारी पार्लियामेंट को संविधान में संशोधन करने की पावर देता है। तो इस केशवानंद भारती मामले के तहत कहा गया है कि संसद अनुच्छेद तीन सौ अठासठ के तहत संविधान की मूल विशेषता को संशोधित नहीं कर सकती। मतलब सीधा कहा गया है कि संसद संविधान की मूल विशेषता में संशोधन किसी भी हाल में नहीं कर सकती। तो इसी के तहत जो है प्रस्तावना जो थी भारतीय संविधान की सबसे इम्पोर्टेंट है या भारतीय संविधान की मूल विशेषता ही है। और इसमें कहा गया, ठीक है, केशवानंद भारती मामले में कहा गया कि संसद जो है प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है, लेकिन प्रस्तावना की मूल विशेषता में संशोधन नहीं कर सकती। अब आप कंफ्यूजन आपके माइंड में आ रहा होगा, ठीक है, मतलब कर सकती है नहीं कर सकती है, तो आप मतलब अब एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए ये एक घर है, ठीक है, और ये इसकी मेन दीवारें हैं और इसके अंदर चार कमरे हैं। अब आपसे कहा जाता है कि आप इस घर की मूल दीवारों को, जो मेन इसकी बाहरी दीवारें हैं, आप इनको नहीं गिरा सकते, बाकी अंदर जो कमरे की दीवारें हैं आप उनको गिरा दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। आप वहाँ पर कोई और दीवार लगा दीजिए, इन चार कमरों के आठ बना दीजिए, दस बना दीजिए, कोई दीवार यहाँ से लगा दीजिए, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आप इसकी मूल दीवारों को नहीं गिरा सकते। तो सेम यही कॉन्सेप्ट हमारी प्रस्तावना पर अप्लाई होता है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा केशवानंद भारती के तहत कि जो संसद है वो संविधान की मूल विशेषता में संशोधन नहीं कर सकती। ठीक है, यहाँ पर देखो कि संसद ने कहा, सॉरी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संसद प्रस्तावना की मूल विशेषता में संशोधन नहीं कर सकती, बल्कि इसके अंदर संशोधन कर सकती है जिससे कि इसकी मूल विशेषता पर कोई प्रभाव नहीं पड़े। ओके, इसी के तहत फिर बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत प्रस्तावना में संशोधन किया गया। एक ही बार हमारी प्रस्तावना में अब तक संशोधन किया गया है और वो किया गया बयालीसवां संवैधानिक संशोधन, जिसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, जिसमें हमारे संविधान में बहुत सारे चेंजेज हुए थे। इसके तहत जो प्रस्तावना में तीन शब्द ऐड किए गए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता, सेकुलर, सोशलिस्ट एंड इंटीग्रिटी। ठीक है, इन तीनों शब्दों को याद रखना क्योंकि ये एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं कि भारतीय जो प्रस्तावना है, ठीक है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसके, उसमें बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत कौन-कौन से शब्द ऐड किए गए, तो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। आपसे पूछा जाएगा कि प्रस्तावना में अभी तक केवल एक ही बार संशोधन किया गया, वो कब किया गया, तो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। अब आपसे क्वेश्चन पता कैसे पूछा जाएगा, अब ध्यान से सुनना। क्या प्रस्तावना में संसद के द्वारा संशोधन किया जा सकता है? तो यस, प्रस्तावना में संसद के द्वारा संशोधन किया जा सकता है। अब आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि संसद प्रस्तावना की मूल विशेषता में संशोधन कर सकती है? तो नहीं, प्रस्तावना की मूल विशेषता में संसद संशोधन नहीं कर सकती। अब एक क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि क्या संसद अनुच्छेद तीन सौ अठासठ, थ्री सिक्सटी एट के तहत प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है? तो यस, कर सकती है, बट संविधान की सॉरी प्रस्तावना की मूल विशेषता में संशोधन नहीं कर सकती। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि क्या समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या अखंडता जो है प्रस्तावना की मूल विशेषता को प्रभावित नहीं करती है? तो गाइज नहीं, जो ये तीन शब्द हमारी प्रस्तावना में ऐड किए तो इस इससे जो हमारी प्रस्तावना है ना और मजबूत हुई, मतलब हमारी प्रस्तावना का हमारे संविधान को प्रेजेंट करने का जो <clears throat> जरिया था वो और मजबूत हो गया कि देखिए जो प्रस्तावना जब आप पढ़ोगे तो समाजवादी से आप हमारे देश के जो महात्मा गांधी वो जवाहरलाल नेहरू के विचारों पर आधारित है उसके बारे में पता चलेगा। धर्मनिरपेक्ष का धर्मनिरपेक्षता का पता चलेगा कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष है। अखंडता का पता चलेगा कि भारत में अगर कोई एक बार क्षेत्र शामिल हो गया या भारत का कोई भी राज्य जो भारत से अलग नहीं हो सकता। तो इससे हमारी जो प्रियम्बल है, हमारा जो भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो और मजबूत हो गई। अब मुझे उम्मीद है कि अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है या नहीं, तो आप कह सकते हो कि यस किया जा सकता है, लेकिन प्रस्तावना की मूल विशेषता में संशोधन नहीं किया जा सकता। क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? तो यस, प्रस्तावना संविधान का भाग है। प्रस्तावना को कब संविधान सभा के द्वारा अडॉप्ट किया गया? तो 22 जनवरी 1947। और आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा है कि क्या, चलो अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक डैश डैश है। आपको सीक्वेंस बताना था, तो इसका सीक्वेंस था ऑप्शन we, मतलब ऑप्शन जो हमारा वी है वो सही है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक क्या है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। ठीक है, ये हमारे प्रियम्बल में बिल्कुल सीक्वेंस में दिया गया है, तो इसका ये राइट आंसर है और ये यूपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। सो, इस वीडियो में बस इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज।